हेलो दोस्तों दोस्तों आज मैं आपसे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मुद्दे पे बात करने वाला हूँ। मुद्दा दोस्तों ये है कि Taiwan, Japan और EU भारत के खिलाफ डब्ल्यूटीओ में चले गए हैं। पूरा मुद्दा क्या है हम लोग डिटेल में समझेंगे। एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से दोस्तों ये आईआर में आएगा, इंटरनेशनल रिलेशन में आएगा और ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि ये पूरा मुद्दा क्या है। यहाँ से दोस्तों पूरा आपका डब्ल्यूटीओ कवर होता है और कवर होगा दोस्तों इंटरनेशनल रिलेशनशिप। आपको पता ही होगा कि Japan जो कि आजकल india की बहुत सहायता करता है चाइना को काउंटरबैलेंस करने के लिए। दूसरे हाथ पे दोस्तों Taiwan जो कि ऑल्सो चाइना को काउंटरबैलेंस करने में बहुत सहायता करता है भारत की। तीसरा दोस्तों EU भी हमारे लिए एक अहम देश है जो कि दोस्तों हमारे एक्सपोर्ट के लिए बहुत ज़रूरी है। EU जिसको दोस्तों ट्रेड डेफिसिट झेलना पड़ता है हमारे साथ में ट्रेड करने के लिए। हालांकि ट्रेड डेफिसिट की वॉल्यूम बहुत छोटी है, लेकिन ट्रेड डेफिसिट तो ट्रेड डेफिसिट ही होता है, ठीक है। तो EU के साथ जो हमारा व्यापार है काफ़ी अच्छा है। तो ये तीन देश, फिर से एक बार नाम लेता हूँ, Japan, Taiwan और EU, जिसमें दोस्तों कई सारे देश आते हैं। ये सारे के सारे चले गए डब्ल्यूटीओ में और उन्होंने मांग की है डब्ल्यूटीओ में जाके कि हमारे लिए एक डिस्प्यूट पैनल बना के दिया जाए, ठीक है। यहाँ पर कुछ डिस्प्यूट है इनके भारत के साथ में, तो चलिए जान लेते हैं भारत के साथ में क्या डिस्प्यूट है और ये क्यों गए हैं दोस्तों डब्ल्यूटीओ के अंदर, ठीक है। डब्ल्यूटीओ कभी मौका मिलेगा तो इकोनॉमिक्स में पूरा अच्छी तरीके से पढ़ाऊंगा। इसमें आप लोग याद रखिए दोस्तों, बहुत सारे कंट्रीज इसके सिग्नेटरी हैं, ठीक है। क्या है दोस्तों, इसके सिग्नेटरी हैं। और दोस्तों इसका एक पैनल होता है जो कि होता है डिस्प्यूट पैनल, और ये डिस्प्यूट पैनल होता है दोस्तों, ये बनाया जाता है दो देश के बीच में किसी भी लड़ाई का निपटारा कराने के लिए, ओके। तो यहाँ पर ऐसी ही एक लड़ाई है और जो कि दोस्तों निकल कर आ रही है, यहाँ पे india वर्सेस india है एक हाथ पे और दूसरे हाथ में दोस्तों Japan, Taiwan और EU। इनका दोस्तों कंप्लेंट ये है कि जो भारत है दोस्तों उसने एक एग्रीमेंट पे साइन कर रखा है और एग्रीमेंट का आप नाम देख रहे होगे स्क्रीन के ऊपर, यह है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट, ठीक है। भारत ने इस एग्रीमेंट पे दोस्तों साइन कर, कर रखा है और ये जो एग्रीमेंट है वो ये कहता है कि इस एग्रीमेंट के जो भी देश सिग्नेटरी होंगे वह दोस्तों एक दूसरे के ऊपर जो टेक्नोलॉजी का जो दोस्तों सामान होता है, जैसे कि आपके मोबाइल फ़ोन है, चार्जर है, चिप है, सिम है, जो भी कुछ है, उनके ऊपर दोस्तों एक्सपोर्ट ड्यूटी जो होती है वो नहीं लगाएंगे, ठीक है। जो एक्सपोर्ट ड्यूटी होती है वो नहीं लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इनका ये कहना है जो Taiwan है और Japan और EU है, वह हमारे ये तीनों देश कह रहे हैं कि जो भारत है वो हमारे माल के ऊपर हैवी ड्यूटी इम्पोज करता है और यहाँ पे जबकि वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट का सिग्नेटरी है तब भी वो ऐसा कर रहा है। और ये तीनों देश कह रहे हैं डब्ल्यूटीओ में जाके कि ये दो ये जो है इस एग्रीमेंट का दोस्तों उल्लंघन है। तो यहाँ पर वो WTO से कह रहे हैं कि भारत के खिलाफ कोई नेसेसरी एक्शन लिया जाना चाहिए। तो I hope आपके समझ में आया होगा पूरा मुद्दा क्या है। एक बार फिर बता देता हूँ, WTO में गए हैं Taiwan, Japan और EU। इनका कहना है कि भारत ने जो हमारे साथ में एग्रीमेंट किया है WTO में, जिसका नाम है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट, इसका भारत उल्लंघन कर रहा है और हमारा जो माल है उसके ऊपर हैवी ड्यूटी लगा रहा है, जो ड्यूटी कभी-कभी तो 30% तक चली जाती है, वरना आम तौर पे कम से कम कुछ नहीं तो 20% तो देखने को मिलती ही मिलती है। तो ये कहना है हमारे EU का। तो यहाँ पे अब देखते हैं आगे क्या होगा। अभी हाल फिलहाल में WTO ने क्या किया, डिस्प्यूट पैनल बना दिए हैं। ये तीनों देश हैं, इनका कहना है कि हमारे लिए एक ज्वाइंट डिस्प्यूट पैनल बनाइए, लेकिन यहाँ पे जो इंडिया है वो ये कह रहा है कि हमें ज्वाइंट नहीं, हमारे को आप अलग-अलग डिस्प्यूट पैनल बना के दो। एक डिस्प्यूट पैनल में हम लोग Japan से लड़ेंगे, एक डिस्प्यूट पैनल में हम लोग Taiwan से लड़ेंगे, एक डिस्प्यूट पैनल में हम लोग EU से लड़ेंगे। क्योंकि इंडिया को अच्छी तरीके से पता है अगर ये तीनों एक साथ आ जाते हैं तो इन तीनों को डिफीट करना बहुत मुश्किल पड़ेगा, ठीक है। बाकी जो है इनके लिए आराम से एक एक करके हराया जा सकता है। अच्छा, यहाँ पर आप एक बात और जान लीजिए कि यहाँ पे भारत का स्टैंड क्या है। क्या भारत इस टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट का दोस्तों अवहेलना कर रहा है या फिर कोई ऐसी बात है जिसको ये तीन देश नहीं पकड़ पा रहे हैं? दोस्तों यहाँ पर इंडिया ये कह रहा है जो पहला इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट हुआ था उसके तो हम सिग्नेटरी, सिग्ने, उसके तो हम लोग दोस्तों सिग्नेटरी हैं, लेकिन जो दूसरा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट हुआ है उसके हम लोग सिग्नेटरी नहीं हैं। That's why हम लोग आपके माल के ऊपर एक हैवी टैक्स इंपोज कर सकते हैं, ठीक है। और ऐसा हम कर रहे हैं दोस्तों अपनी लोकल मार्केट को बचाने के लिए। तो यहाँ पर इंडिया का साफ-साफ से ये कहना है कि Japan, Taiwan, EU आप लोग जाइए, आपको जाना है, लेकिन आपको चीज़ पता होना चाहिए कि पहला इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट था उसके दायरे में जो सामान आता है हम आपके उस सामान के ऊपर जो टैरिफ है वो नहीं लगाते हैं, लेकिन आपका कोई भी ऐसा सामान आता है जो कि आपको पता होना चाहिए कि पहला इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट के अंतर्गत नहीं आ रहा है, वो दूसरे के अंतर्गत आ रहा है, तो हम उसके ऊपर माल, उसके ऊपर दोस्तों हम लोग ड्यूटी इंपोज करेंगे। यहाँ पे जो पहला इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट है दोस्तों, ये आपको पता होना चाहिए, जो पहला इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट है उसको दोस्तों थोड़ा सा ब्रॉड किया गया है और बनाया गया है सेकेंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट, यानी कि जो चीज़ें पहले इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट में नहीं आती थी उन्हें डाला गया है दूसरे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट में। और भारत कह रहा है कि मैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट जो पहले वाले में आती हैं उनके ऊपर ड्यूटी नहीं इंपोज कर रहा, मैं तो दूसरे के ऊपर इंपोज कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये है दोस्तों पूरा जो मैंने आपको बताया। तो चलो मैं आपको एक बार पीडीएफ में लेके चलता हूँ। पीडीएफ हिंदी इंग्लिश दोनों में ही है, तो आपको कोई बरी करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको इनकी पीडीएफ चाहिए तो आप एक काम कर सकते हो दोस्तों, हमारा चैनल है sawariya classes टेलीग्राम पे, आप उस पर जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो चलो हम लोग यार पूरे मैटर के बारे में बात करते हैं। देखिए क्या है, recently the dispute settlement body, एक WTO की मैं आपको इकोनॉमिक्स से पढ़ाऊँगा दोस्तों, डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी होती है जो कि दोस्तों वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के उसने दोस्तों बना दिया है डिस्प्यूट पैनल। किसके क्या बना दिया दोस्तों? डिस्प्यूट सेटलमेंट पैनल बना दिए हैं, जो दोस्तों इस बात की जांच करेंगे कि इंडिया सच में ही बहुत ज़्यादा दोस्तों ड्यूटी, इंपोर्ट ड्यूटी लगा रहा है इन तीनों देश के ऊपर, जो कि दोस्तों एक तरीके से उल्लंघन है एयर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट का। तो उसमें दोस्तों ये पैनल बनाए जाएंगे और ये इस बात की जांच करेंगे। I I it was done on the request Japan and Taiwan, और ये दोस्तों Japan की और Taiwan की रिक्वेस्ट पर हुआ है। Japan और Taiwan WTO में गए थे और उन्होंने कहा था कि जो भारत है वो हमारे इस अग्रीमेंट की अवहेलना कर रहा है, वो सिग्नेटरी है, तो उसको ऐसा यहाँ पे नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों अब अलग-अलग डिस्प्यूट पैनल बना दिए गए हैं, टोटल तीन बनाए गए हैं। एक में भारत EU से लड़ेगा, एक में Taiwan से लड़ेगा और एक में दोस्तों Japan से लड़ेगा। Japan 2020 में दोस्तों बनाया गया था इसी सेम मुद्दे के ऊपर EU के खिलाफ। आपको पता होना चाहिए ये बात कि इसके ऊपर जो मैटर उठा रहा है वो दोस्तों यहाँ पे आपका EU या Taiwan या Japan नहीं है, और भी काफ़ी सारे देश हैं जो भारत के खिलाफ WTO में जा चुके हैं इस मुद्दे को लेकर, जैसे आपका प्रिय राष्ट्र अमेरिका, ठीक है। अब इसके की पॉइंट्स क्या है पूरे के, तो आप समझ लीजिए। The panel would determine whether India custom duties on import of certain ICT, Indian and uh, information technology product infringe the WTO norms or not. तो यहाँ पर जो पैनल बनाया जाएगा वो ये चेक करेगा क्या वाकई में इंडिया जो है वो अवहेलना कर रहा है इस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट की। Panel have been set up to decide on 20% custom duty levied by Indian mobile phones and some other ICT product, ठीक है। तो यहाँ पे ये चेक करना है कि आईसीटी प्रोडक्ट पे 20% की ड्यूटी जो लगाई गई है वो इस एग्रीमेंट में कहाँ तक ठीक है। India decide to levy 10% custom duty. India ने 10% कस्टम ड्यूटी लगाई थी दोस्तों सन 2017 में, और उसके बाद वो लगातार इस कस्टम ड्यूटी को बढ़ाता ही चला जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे this custom duty वो फर्दर इंक्रीज टू 20%। अब यहाँ पे जो एक्सपोर्ट जो ये ड्यूटी है दोस्तों कस्टम ड्यूटी, ये दोस्तों इंडिया 20% तक किन्हीं किन्हीं मालों पर किन्हीं किन्हीं मालों पर वसूलने लगा है। यहाँ पे जो देश उसके खिलाफ जा रहे हैं वो दोस्तों EU है, अमेरिका है, चाइना है, सिंगापुर है, Taiwan है, कनाडा है, Japan, थाईलैंड, ठीक है। तो ये सारे वो देश हैं जो बातचीत कर रहे हैं इंडिया से और कह रहे हैं कि आप इंपोर्ट ड्यूटी हम पर कम कीजिए, आप जो हम पर कस्टम ड्यूटी लगा रहे हो बहुत ज़्यादा है, और ये एक तरीके से इन्फ्रिंज करता है दोस्तों आपका जो इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट है उसके लिए। The good cover in the complaint include telephones. अब यहाँ पर ये सारी चीज़ें जो आपके इसके अंडर में आती है, जैसे मोबाइल हो गया, ठीक है, और आपके वायरलेस नेटवर्क हो गए, बेस स्टेशन हो गए, मशीन हो गई, और तो, तो ट्रांसमिशन हो गया, वॉइस इमेज, बहुत सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आ जाती हैं। अब आपके लिए जानना क्या जरूरी है, देखो जो ऊपर न्यूज है ना ये आपके पेपर में कभी नहीं पूछी जाएगी। पूछे जाएंगे दोस्तों इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट क्या है और WTO का डिस्प्यूट सेटलमेंट पैनल क्या है, ठीक है, डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी क्या है WTO की। अच्छा यहाँ पे एक बात आपको और भी बता दूं, यहाँ पे अगर आप मान लो दोष सिद्ध भी हो जाता है भारत के खिलाफ, आप मान लो मुझे लगता है कि भारत बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे भारत ने कुछ भी गलत नहीं किया है, अगर आप मान लो दोष सिद्ध हो भी जाता है दोस्तों, तो यहाँ पे जो यूएसए है ना दोस्तों, उसने इस संस्था को इतना कमज़ोर कर रखा है कि ये संस्था फाइनल कोई भी दोस्तों डिसीजन ले ही नहीं पाएगी। अगर आप मान लो ये जो पैनल बने हैं ये सिद्ध कर दें कि भारत गलत कर रहा है, तो ये क्या करेगा दोस्तों, जो अपीलेट ज्यूरिडिक्शन है, जो दोस्तों बड़ा वाला ज्यूरिडिक्शन है डब्ल्यूटीओ का, ठीक है, जैसे हमारे यहाँ सुप्रीम कोर्ट होता है, इसको सॉरी, जैसे हम लोग कोई केस हार जाए मान लो आप हाई कोर्ट में, तो हम लोग जाते हैं उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में। इसी तरीके से यहाँ का जो अपीलेट ज्यूरिडिक्शन है दोस्तों बड़ा वाला, उसमें इंडिया जाएगा और उसका दोस्तों जो मेंबर्स है वो आज तक दोस्तों डब्ल्यूटीओ के द्वारा डिसाइड ही नहीं किए गए कि उसके मेंबर्स कौन होंगे, और इसमें अड़बंगा दोस्तों लगा रखा अमेरिका ने। तो अगर आप मान लो बाई चांस ऐसा हो भी जाता है तो यहाँ पर इंडिया सीधी बात है जो बड़ा वाला अपीलेट ज्यूरिडिक्शन है वहाँ पे जाएगा और वहाँ पे दोस्तों कुछ भी डिसाइड नहीं हो पाएगा, ठीक है, क्योंकि आपको ये समझना पड़ेगा कि वहाँ पे दोस्तों कोई मेंबर ही नहीं है इसका जो इस बात पर डिसाइड करेगा, ठीक है। इंडिया मान लो हार जाता है पैनल के अंदर, तो इंडिया क्या करेगा, डब्ल्यूटीओ का जो बड़ा वाला पैनल है उसके पास जाएगा और यहाँ पर हुआ क्या दोस्तों कि फिर से जाके मामला फंस जाएगा और डब्ल्यूटीओ जो है वो इसके ऊपर फिर कुछ भी नहीं कर पाएगा, फिर मामला वहाँ जाके अटक जाएगा। तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट क्या है ये आपको जानना जरूरी है। It is a multilateral agreement enforced by WTO and concluded by 29 seven participant in the Ministerial Declaration on Trade and Information Technology in Singapore. देखिए दोस्तों, सिंगापुर में एक मीटिंग हुई 1996 में और इसमें कुछ देश साथ में आते हैं जो कि 19 देश थे। इन्होंने दोस्तों साइन किया इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट में और आपस में वादा किया कि हम आपके एक दूसरे के जो आईसीटी प्रोडक्ट है उनके ऊपर हम कोई भी एक्सपोर्ट ड्यूटी नहीं लगाएंगे, ठीक है, सॉरी इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगाएंगे, और लगाएंगे भी तो बहुत कम लगाएंगे, 1-2%, ठीक है। और ये दोस्तों इफेक्ट में आ गया 1997 में। इसमें दोस्तों कहा गया कि हमारे को ट्रेड बैरियर जो हैं, हम लोग एक दूसरे के माल के ऊपर जो भारी एक्सपोर्ट ड्यूटी इंपोर्ट ड्यूटी लगा रहे हैं, जो भारी भारी इंपोर्ट ड्यूटी लगाते हैं, ठीक है, वो हम नहीं लगाएंगे। Currently the number of participant grown to eighty two. शुरू में जब ये एग्रीमेंट किया गया तो 29 मेंबर थे, आज इसमें 82 राष्ट्र मेंबर हैं। और आपको जानना पड़ेगा कि इसका भारत भी क्या है दोस्तों, एक सिग्नेटरी भारत ने भी इस पर साइन किए हुए हैं। Few develop country propose to broaden the scope and cover the IT. अब देखो हुआ क्या, जो पहला वाला इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट था उससे काफ़ी सारे देशों को फ़ायदा हुआ और उन्होंने कहा ऐसा करिए, इसका दोस्तों क्या करना है आपको थोड़ा सा इसको ब्रॉड करना है, ठीक है। इसके अंडर में जो जो सामान नहीं आता है अब इसके अंडर में आपको उस उस सामान को भी लेके आना चाहिए। अब आपको पता है कि वही राष्ट्र ऐसा कहेंगे जिनको इससे मोटा पैसा पैदा हो रहा होगा, जिसमें भारत को जो है वो बिल्कुल ही मोटा पैदा पैसा नहीं हो रहा था, इसलिए भारत ने इसको साइन करने से मना कर दिया। भारत ये समझ गया कि इससे सीधा सीधा मोटा मुनाफा किसको हो रहा है, चाइना को। चाइना का जो बिजनेस था इसका 2% था और ये हो गया 14%। तो सीधी सी बात है जो आईसीटी एग्रीमेंट है वो चाइना के लिए फ्रूटफुल है, लेकिन हमारे लिए फ्रूटफुल नहीं है, इसलिए इंडिया ने इस पर साइन करने से साफ साफ इनकार कर दिया, ठीक है।
चलो तो यहाँ पे दोस्तों कवर किए गए और 201 प्रोडक्ट। आईसीटी फर्स्ट में जो प्रोडक्ट नहीं आते थे, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट में जो प्रोडक्ट नहीं आते थे, उसको भी दोस्तों यहाँ पे लाके बढ़ाया गया और यहाँ पे 201 प्रोडक्ट और ज़्यादा बढ़ा दिए गए, ठीक है। 201 प्रोडक्ट में क्या करा दोस्तों, और ज़्यादा बढ़ा दिए। इस पे दोस्तों इसका एम था आईसीटी प्रोडक्ट की रीच को बढ़ाना और यहाँ पे दोस्तों नॉन टैरिफ मेजर को लाना, ठीक है, जिससे कि जो आपसी राष्ट्र हैं, जो भी इसके सिग्नेटरी राष्ट्र हैं, वो आपस में व्यापार को कर पाएँ, ठीक है। और यहाँ पे कोई नए देश भी इसके सिग्नेटरी हुए जो कि पहले वाले के इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट के नहीं थे, उनका नाम दोस्तों है अर्जेंटीना, ब्राज़ील और साउथ अमेरिका, ठीक है, साउथ अफ्रीका। इंडिया ने इस पर पार्टिसिपेट नहीं किया, ना इस पर साइन किए, क्योंकि उसने ये कहा ये जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट है, इसके भारत की जो लोकल इंडस्ट्री है उन्हें दोस्तों नुकसान हो रहा है, ठीक है। तो आपको मैंने पूरा बताने को इसकी दोस्तों पूरा क्या है, ठीक है। तो चलो इसी के साथ दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ। बहुत सारे टॉपिक यार मेरे पास आपको पढ़ाने के लिए हैं, बस मैं चाहता हूँ आप मेरे को प्रॉपर सपोर्ट कीजिए, ठीक है, क्योंकि सब कुछ तभी होना संभव है जब मुझे आपका पूरा सपोर्ट और पूरा प्यार मिलेगा, ठीक है। तो चलो अगर हो सके दोस्तों तो उस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, और अगर आपको मेरा ये टॉपिक समझ में आया हो तो उस वीडियो पे लाइक और कमेंट भी कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों थैंक यू. तो अब मैं आपके लिए आज रात में कोशिश करता हूँ 11-12 बजे कोई और जो करंट में इशू है उसके ऊपर वीडियो लेकर आऊँ। Thank you.